हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Bestnotestutorials में। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं main story Anna Karenina novel से, जो कि एक Russian novel है और राइटर है इसके Leo Tolstoy. मेरे लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया कि किन सिचुएशंस में Leo Tolstoy ने ये ANNA KARENINA लिखा था और उस वक्त रशिया और यूक्रेन का प्रॉब्लम चल रहा था, जो कि आज भी हम लोग देख सकते हैं। उसके बाद में ओटोमन एम्पायर के साथ क्या रिलेशन था रशिया का, जिसके बैकग्राउंड में ये नॉवल लिखा गया था, और serfdom को किस राजा ने एंड किया और उसका इम्प्लीकेशन सोसाइटी में क्या हुआ, ये सब मैं लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ। तो आज के वीडियो में मैं फोकस करने वाली हूँ main story from Anna Karenina, जो कि एक Russian novel है और इसमें जो भी कैरेक्टर्स हैं उनके नाम बहुत ही लंबे हैं, ठीक है। और लंबा क्यों है ये मैंने लास्ट वीडियो में बताया, जो मेन कैरेक्टर्स है ये भी मैंने बताया। उसके बाद सेटिंग भी बताया कि किस ईयर और कौन-कौन से जगह में ये नॉवल हम लोग, अ, देख पाते हैं, नॉवल के स्टोरीज़ को देख पाते हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप देख सकते हैं। अगर आप नहीं देखना चाहते तब भी मैं जब भी स्टोरी एक्सप्लेन करूँगी तो बीच में उसका रिलेशन बताऊँगी कि उसके बैकग्राउंड के साथ क्या रिलेशन है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Anna Karenina by Leo Tolstoy. तो चलिए पार्ट वन में स्टोरी का। जब नॉवल ओपन होता है तो हम लोग मिलते हैं दो कैरेक्टर्स से जिनका नाम है डॉली एंड स्टीवा, और ये दोनों हस्बैंड एंड वाइफ हैं जो कि ऑब्लॉन्स्की फैमिली से बिलोंग करते हैं। डॉली दूसरे फैमिली से है लेकिन शादी के बाद स्टीवा के फैमिली में आ गई, इसकी वजह से वो भी ऑब्लॉन्स्की फैमिली से बिलोंग करने लगी है। तो ये दोनों हस्बैंड एंड वाइफ हैं और दोनों ही एरिस्टोक्रेटिक फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। एरिस्टोक्रेटिक जिसका मतलब होता है बहुत ही रिच फैमिली, और ऑब्लॉन्स्की, ऑब्लॉन्स्की फैमिली रिच फैमिली था। अभी देखते हैं स्टीवा। स्टीवा कौन है? स्टीवा प्रेसिडेंट है एक, अ, गवर्नमेंट बोर्ड में, ठीक है। उनका पोस्ट है प्रेसिडेंट और वो पावरफुल पोजीशन होल्ड करते हैं। और ये मॉस्को में इनका जो ऑफिस है वो मॉस्को में है, ऑलराइट। और इनके साथ और भी कैरेक्टर्स हैं जो कि काम करते हैं, उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। फिलहाल आप ये जान लीजिए स्टीवा प्रेसिडेंट हैं और दिखने में भी बहुत ही स्मार्ट है। वो पढ़े लिखे ज़्यादा अच्छे से नहीं हैं, लेकिन फिर भी अपने बातें करने का तरीका और लोगों से हैंडल करने का तरीका, बीच-बीच में जोक्स क्रैक करना और सभी लोगों को हंसाना, इसकी वजह से मतलब हर काम वो ठीक-ठीक समय पर करते हैं। जब सीरियस होना है तो सीरियस होते हैं, जब हंसाना है तो हंसाते हैं और जो काम उनको दिया गया है वो रिस्पॉन्सिबली करते हैं। ठीक है, इसकी वजह से वो फेमस हैं और रेपुटेशन भी उनका बहुत ही अच्छा है। ठीक है, ऑफिस में भी और जो नेबरहुड है वहाँ पर भी। लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स तो होती ही हैं, कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं है, इसलिए कुछ खामियाँ स्टीवा में भी हैं। वो सब क्या है हम लोग जानेंगे। ठीक है, फ़िलहाल इतना समझ लीजिए स्टीवा के बारे में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। डॉली, डॉली एक हाउसवाइफ है और वो एक रशियन मदर को रिप्रेजेंट करती है। रशिया में मदर्स लोग कैसे रहती थी और कैसी होती थी। तो डॉली जो कि स्टीवा की वाइफ है, इनका नौ साल हो गया शादी का और नौ साल में उनके पांच बच्चे हैं। ठीक है, और वो एक डिवोटेड वाइफ है। डिवोटेड वाइफ मतलब अपने हस्बैंड का बहुत केयर करती है, उनका, उनका खाना पीने का, कपड़े का और उनका रेपुटेशन का, हर चीज़ का ख्याल रखती है और साथ-साथ में बच्चों को भी अच्छे से वो नर्चर करती है। ठीक है, उनको फूड, मॉरल वैल्यूज सब कुछ अच्छे से देती है। तो एक केयरिंग हस्बैंड वाइफ है और केयरिंग मदर भी है जो कि डेडिकेटेडली अपने फैमिली के लिए काम करती है। इस बीच में ये नाइन इयर्स में उनके पांच बच्चे हैं और दोनों ही डॉली एंड स्टीवा दोनों अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। ठीक है, डॉली जो है वो अपने बच्चों को केयर करने में और घर के कामकाज करने में इतनी मशगूल होती है कि वो अपना हेल्थ को इग्नोर करने लगती है और अपना जो ब्यूटी है, सुंदरता है, उस पर भी ज़्यादा ध्यान नहीं देती, जिसकी वजह से वो बीमार पड़ जाती है और बीमारी की वजह से भी और केयर नहीं करने की वजह से वो अब यू यंग भी नहीं है और यूथफुल भी नहीं दिखती, जिसकी वजह से स्टीवा का कोई अट्रैक्शन अपने वाइफ की ओर नहीं रहता। ठीक है, एक बार और मैं बता दूं कि नॉवेल जब खुलता है तो हम ये दोनों कैरेक्टर्स को देखते हैं, लेकिन ये दोनों मेन कैरेक्टर्स नहीं हैं। मेन कैरेक्टर्स पे आएंगे हम लोग इनके डिस्कशन के बाद। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टीवा जो है वो मैरिटल लाइफ जो है, अपने पत्नी का देख रेख करना, पत्नी से अच्छे से रहना और एक फैमिली में अच्छे से तालमेल बना के रखना, उसको वो सेकेंडरी मानता है, ठीक है। स्पेशली वाइफ के बारे में। बच्चों को तो वो बहुत प्यार करता है, जिसकी वजह से उनका जो भी डिमांड है वो पूरा करता है, उनको जो भी प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व करता है, लेकिन उसका प्रॉब्लम कहाँ है, वो अपने वाइफ को ध्यान नहीं देता और वो सोचता है कि जो मैरिटल लाइफ में आ, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, अप्स डाउन्स हैं, वो सेकेंडरी हैं, पहले मैं दूसरे कामों को देखूंगा, इंपॉर्टेंस दूंगा, उसके बाद अपने मैरिटल लाइफ में जो प्रॉब्लम है उसको देखूंगा। ये उसका माइंडसेट था, ठीक है। और इसका यही वजह था कि उनकी वाइफ ब्यूटीफुल नहीं रही और हेल्दी भी नहीं रही, जिसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो होती हैं वो स्टीवा को भी हो रही थी, ठीक है। He prioritizes his official duty and his luxury. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात नोट करने की है कि वो ऑफिस में वो बहुत ही एक पावरफुल पोजीशन होल्ड करते हैं। वो प्रेसिडेंट है, मैंने बताया प्रेसिडेंट है एक गवर्नमेंट बोर्ड जो कि मॉस्को में स्थित है, ठीक है। और ऑफिशियल ड्यूटी को फर्स्ट प्रायोरिटी दे, देते हैं वो, क्योंकि उनका रेपुटेशन इसी ऑफिस से रिलेटेड है। अगर ऑफिस से वो बाहर हो जाए तो उनका रेपुटेशन शायद न रहे, ठीक है। वो ऑफिस में हैं, काम करते हैं, सभी लोग उनकी इज्जत करते हैं, लेकिन वो लग्जरियस लाइफ जीना चाहते हैं और वो इसके लिए अपने फैमिली का जो सुख चैन है उस पर भी कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, स्पेशली अपने वाइफ को लेकर, ठीक है। वो लग्जरियस लाइफ चाहते हैं जिसमें उसके पास, उनके पास बहुत सारे पैसे हों, जो कि इनके पास था अभी भी, और वो जिसको चाहे उनके साथ रह सके, जहाँ जाए घूम सके, ठीक है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम शुरू होती है। चलिए आगे देखते हैं। This shows in Russia men and women were not assigned equal rights and responsibilities. यहाँ पे डॉली जो कि रशियन मदर को रिप्रेजेंट करती थी या फिर रशियन वुमेन को रिप्रेजेंट करती थी, उनके ड्यूटीज़, वुमेन के ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मर्द के मामले में डिफरेंट था, ठीक है। और यही प्रॉब्लम था वहाँ पे, क्योंकि मर्द के लिए उतने ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं थे। फैमिली देखना था मदर को और हस्बैंड को देखना था वाइफ को, ठीक है। इसके सिवा वो रिच होते थे, लेकिन फिर भी मेड और सर्वेंट्स ये लोग खाना उन लोगों के लिए नहीं बनाते थे और वो सब उनके वाइफ को ही करना पड़ता था। वो जस्ट हेल्पर होते थे, मेड सर्वेंट्स होते थे, लेकिन जस्ट हेल्पर्स। इसी की वजह से डॉली पूरा दिन बिजी रहती थी। अगर वो छोड़ देती सब कुछ तो वो भी अपने हेल्थ को केयर करती, वो भी अपनी ब्यूटी को केयर करती, लेकिन उसके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से ऐसा नहीं कर पाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बात और मैं बता दूं, इसका ये भी मतलब है कि men and women were not treated equally in Russia at that time. उस वक्त मेन एंड वुमेन, लड़का लड़की या मर्द औरत दोनों को एक साथ नहीं देखा गया था, इक्वालिटी नहीं था। ठीक है। Stiva ditches his wife by having extra marital affairs. देखिए ये प्रॉब्लम था स्टीवा का। वो अपने बच्चों से भी प्यार करते थे, अपने पत्नी को जो भी चाहिए खाना पीना पैसा रुपया वो देते थे, लेकिन वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में इंगेज्ड थे। वो अपने एक फ्रेंच गवर्नेस जो थी उसके साथ अफेयर में थे, फिजिकल रिलेशनशिप में थे। और यहीं से हम लोगों को हिंट मिलता है कि जो नॉवल है वो अडल्ट्री के बारे में बेस्ड है स्पेशली। बाकी भी इश्यूज हैं लेकिन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर इसमें बहुत ज़्यादा देखा गया है। ठीक है, I hope इतना क्लियर हुआ आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये उनका अफेयर फ्रेंच गवर्नेस के साथ था। गवर्नेस का मतलब जो कि देखरेख करती है बच्चों का, ठीक है। तो उनके साथ अफेयर था जिसकी वजह से डॉली और स्टीवा, जिनका रिलेशनशिप ठीक चल रहा था नौ सालों से, वो डगमगा गया था और दोनों का ऐसा हालत हो गया था कि वो डिवोर्स लेने के लिए, स्पेशली डॉली डिवोर्स लेने के लिए वो आतुर थी, क्योंकि वो एक डिवोटेड वाइफ थी। तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाई कि उसके हस्बैंड किसी और के साथ अफेयर कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो सर्वेंट्स थे वो भी जानते थे कि डॉली और स्टीवा दोनों का रिलेशनशिप अच्छा नहीं चल रहा है और वो इलीगल रिलेशनशिप में इंगेज हैं उनके मालिक स्टीवा, जिसकी वजह से उनका डिवोर्स होना निश्चित था। ठीक है, वो उनको भी लग रहा था, जो सर्वेंट्स हैं गवर्नेसेस हैं, उनको लग रहा था कि जो इलीगल रिलेशनशिप है स्टीवा का दूसरे लेडीज़ के साथ, ये सिर्फ फ्रेंच गवर्नेस नहीं थी जिसके साथ उनका अफेयर था, और भी थे। ठीक है, जिसकी वजह से उनको लगा कि डिवोर्स तो होके रहेगा। Stiva is smart and devotees sorry devotes time to smarten himself always. ये लड़का था स्टीवा, जिसकी वजह से उनका जो भी काम है वो लड़की कर लेती थी घर में, लड़की मतलब वाइफ या फिर मेड, ठीक है, जिसकी वजह से उनके पास बहुत टाइम होता था जिस पे वो सजने संवरने में लगाते थे। सजने संवरने का मतलब है अपने आप को हेल्दी रखना, स्मार्ट बना के रखना। उनका तो एज डॉली से ज़्यादा है, फिर भी वो अपने आप को ऐसे रखे हुए हैं जिसकी वजह से वो अभी भी यूथफुल लगते हैं, फ्रेश लगते हैं और मतलब एक चमक है उनके चेहरे पे जो कि डॉली में नहीं है। उनका हेल्थ अच्छा नहीं है और वो ध्यान भी नहीं देती अपने में। इसकी वजह से दोनों में, दोनों का पर्सनालिटीज़ डिफरेंट है, ठीक है, कॉन्ट्रडिक्टरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी ये दोनों का क्लाश तो चल रहा है, दोनों का फाइट चल रहा है, लेकिन उसी बीच में एक टेलीग्राम आता है जिसमें लिखा हुआ रहता है कि उनकी बहन एना आर्काडेवना कैरेनिना's अराइवल। ये जो है यो मेन कैरेक्टर है नॉवल की, जो कि स्टीवा की सिस्टर है, ठीक है, स्टीवा की सिस्टर है main character that is Anna, Anna Karenina, ठीक है। अभी ये क्यों आई है? ये इसलिए आई है क्योंकि इसने सुना, एना ने सुना कि स्टीवा और डॉली का रिलेशनशिप अच्छा नहीं चल रहा है, वहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं और वो चाहती है कि सुलह हो जाए किसी तरह, क्योंकि वो नहीं चाहती कि डिवोर्स हो और दुनिया में जो रेपुटेशन बना के रखे हैं ये फैमिली, ऑब्लॉन्स्की फैमिली, वो बदनाम हो। बदनाम होने से धीरे धीरे करके उनका जो वर्चस्व है, ठीक है, उनका जो माइटी रेपुटेशन है वो शैटर हो जाएगा, ठीक है। इसकी वजह से वो चाहती है कि किसी भी तरह ये रिलेशनशिप बदना रहे, ओके। तो वो टेलीग्राम पढ़ने के बाद जिसमें लिखा होता है कि आना आ रही है उनसे मिलने के लिए, वो टेलीग्राम पढ़ने के बाद वो न्यूज़ लेटर्स पढ़ने लगते हैं और न्यूज़ लेटर्स के थ्रू वो बहुत सारी जानकारियाँ ले लेते हैं, देश में क्या हो रहा है और देश में क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं, कौन से कंट्रीज़ रशिया को, रशिया के दुश्मन हैं, कौन से कंट्रीज़ रशिया के साथ मिल के काम करना चाहते हैं और एज अ सिटीज़न हम लोगों को क्या करना चाहिए। ये जो वो मैगज़ीन, न्यूज़पेपर, न्यूज़ लेटर ये सब में दिया गया था वो पढ़ रहे थे वो, ठीक है। यहाँ पे देखिए, reads newsletters and he feels his affairs should not be a problem for the rest. यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम लोगों को सोचनी है कि जैसे हम लोग डिफरेंट इंडिविजुअल्स हैं, सभी लोग अलग-अलग माइंडसेट से सोचते हैं और काम करते हैं, तो सभी का तरीका एक जैसा नहीं होता, लेकिन जो गलत है उसको एग्जाम्पल के साथ दिखाना पड़ता है कि हाँ तुमने यहाँ गलत किया और इसलिए गलत किया, ठीक है। और मैच्योर होने के बाद भी जब आदमी के पास पैसा आ जाता है तो वो थोड़ा सा डगमगा जाता है और संभलने वाले संभल जाते हैं और जो नहीं संभलते हैं वो डूब जाते हैं। और यहाँ पे स्टीवा का भी हाल कुछ वैसा ही हो रहा था और वो सोचते थे कि वो जो कर रहे हैं that is वो फ्रेंच गवर्नेंस के साथ जो रिलेशनशिप रखे हैं उससे किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, है ना। और ये इसलिए सोचते हैं क्योंकि उस वक्त रशिया बदल रहा था और लेफ्टिस्ट और लिबरल्स, लिबरल्स बहुत ही फेमस हो रहे थे। लिबरल्स, लिबरल्स माइंडसेट बहुत ही एक्सेप्टेड हो रहा था उस वक्त, जिसमें कि नए-नए चेंजेस ला रहे थे। तो उनका कहना था कि नए चेंज मैं भी ला रहा हूँ तो इसमें क्या दिक्कत है, मैं तो अपने फैमिली के लिए कर रहा हूँ सब कुछ, मैं अपने बच्चों को भी प्यार करता हूँ, मैं पैसा दे रहा हूँ घर में, सब कुछ तो मैंने मेंटेन करके रखा है, रेपुटेशन वगैरह, फिर ये थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ क्यों नहीं कर पाते हैं लोग, ठीक है। इसकी वजह से वो सोचते हैं कि वो जो कर रहे हैं वो सही है, लेकिन बाकी लोग कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं, जो कि टोटली रॉन्ग है। क्योंकि जब अच्छे दिन आते हैं तब भी रिलेशनशिप में बना रहना चाहिए और जब बुरे दिन आते हैं तब भी। ऐसा नहीं कि ब्यूटी नहीं है आ, किसी के अपीयरेंस में तो हम लोग उसको डिस्कार्ड कर दें, है ना। ये तो उनके साथ भी हो सकता था, उनका भी सपोज़ कोई दुर्घटना घट जाए तो उनकी वाइफ ही तो संभालेगी, है ना। इसकी वजह से उनको सोचना था। और इसके उपरांत दूसरा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि बच्चे लोग क्या सीखेंगे, वो सोचेंगे कि पापा का अफेयर है तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तभी तो पापा अफेयर कर रहे हैं, है ना, और वो भी यही सीख जाएंगे। इसलिए पेरेंटहुड इतना इजी नहीं है जितना कि लोगों को लगता है। सिर्फ जन्म देने से पेरेंट नहीं हो जाते हैं, उनके सामने क्या-क्या आता है वो सब केयरफुली हैंडल करना पड़ता है। बच्चे लोग देखते हैं और उस पर एनालाइज करते हैं, ऐसा नहीं है कि वो जो देखते हैं वो इग्नोर कर लेते हैं। इसीलिए छोटे बच्चे ज़्यादा क्वेश्चंस करते हैं क्योंकि उनका ऑब्जर्वेंट कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होता है। हम लोग का तो बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जिसकी वजह से हम लोग बहुत सारी चीज़ देख के भी अनदेखा कर देते हैं, लेकिन बच्चों के साथ ऐसा नहीं होता। वो सोचते हैं और जो उनके दिमाग को हुक कर जाए उसको जब तक सॉल्व ना करे तब तक वो सेटिस्फाई होके नहीं बैठते हैं। तो जो भी पेरेंट कर रहे हैं उसको ये सोचना है कि क्या मेरे बच्चे लोग देखेंगे तो वो सही सोचेंगे मेरे बारे में, या फिर जो मैं कर रहा हूँ वो मेरे बच्चे करेंगे तो क्या ये सही होगा। अगर नहीं तो वो पेरेंट को स्टॉप कर देना चाहिए, ठीक है। तो ये मैं अपनी ओर से बोल रही हूँ आप लोगों को। मेरे कहने का मतलब ये था पेरेंटहुड इजी नहीं है। जो पेरेंट जो करता है वही बच्चे लोग अडॉप्ट करने लगते हैं धीरे धीरे अननोइंगली, और सडनली हम लोग को पता चलता है कि अरे तुमने ये गाली कहाँ से सीखी, ठीक है, तुमने लड़ना कहाँ से सीखा? लेकिन वो सोसाइटी में हो या फिर टेलीविज़न में हो या फिर मोबाइल फ़ोन में हो, वो देखा हुआ रहता है कि ये गाली दे रहा है तो सबको इस ताली बजा रहे हैं, सबको इसको लाइक्स कर रहे हैं। इसकी वजह से वो सोचता है कि गाली देना एक्सेप्टेबल है तो वो भी गाली देने लगता है। अगर वो लड़ाई होते देखता है तो वो भी सोचता है कि चलो मैं भी लड़ाई करता हूँ, ठीक है। तो बच्चे लोग जो देखते हैं, सुनते हैं, वो अपने बिहेवियर में इनग्रेन करते हैं। इसकी वजह से पेरेंट को संभल के रहना है। इसीलिए जो स्टीवा कर रहा था वो रॉन्ग था। चलिए आगे बढ़ते हैं। Stiva loves his children truly. अपने बच्चों से वो दिलो जान से प्यार करता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। Dolly was collecting her belongings to leave her leave for her maternal home. Dolly को तो डिवोर्स चाहिए था क्योंकि वो बहुत गुस्से में थी और वो दुखी भी थी थोड़ी सी, क्योंकि उसने डिवोटेडली अपने हस्बैंड को सपोर्ट किया था और उसे प्यार किया था, लेकिन उसने उसको धोखा दिया। इसकी वजह से वो अब मायका जाना चाहती है अपने मम्मी के पास। इसीलिए अपने क्लॉथ्स वो कलेक्ट कर रही है और अपने बच्चों की भी, ठीक है, और पांचों बच्चों को लेके वो वहाँ से निकल जाना चाहती है। अब यहाँ पे देखिए, जैसे मैंने बताया आपको कि दोनों का अपीयरेंस डिफरेंट है। Contrast in husband and wife, husband fresh and healthy, wife ill and dull. Husband जो है स्टीवा, वो बहुत ही स्मार्ट है, फ्रेश है, हेल्दी है, और वाइफ बीमार है और डल है, क्योंकि दिन भर काम करने के बाद एक्टिव नहीं रह सकता कोई भी। पांच पांच बच्चों को हैंडल करने के बाद ये पॉसिबल नहीं होता। तो यही कॉन्ट्रास्ट हम लोग दोनों में देखते हैं। यहाँ पे देखिए, people are deceived by his appearance. यहाँ पे स्टीवा की बात हो रही है। लोग सोचते हैं कि वो दिखने में स्मार्ट हैं और अपने बच्चों को बहुत प्यार करते हैं, अपने वाइफ को भी जो चाहिए वो दे रहे हैं, तो ये एक आइडियल हस्बैंड है, जो कि नहीं है। वो सोचते हैं वो बाहर से जो दिखते हैं वही है, वैसा नहीं होता। जो आदमी अपने वाइफ को डिच करे, धोखा दे, वो आइडियल नहीं बन सकता। तो लोगों को ये बात मालूम नहीं थी, इसीलिए सबको दबा दबा के रखा गया था कि बाहर लीक ना हो ये बात कि स्टीवा का वो फ्रेंच गवर्नेस के साथ अफेयर चल रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। They think he is a family man who is able to manage everything and everyone. लोग सोचते हैं कि स्टीवा एक फैमिली मैन है और ये बहुत ही रिस्पेक्ट के लायक हैं क्योंकि वो हर चीज़ को मैनेज करता है और हर किसी को मैनेज करता है, ठीक है, जो कि बहुत ही रॉन्ग है। Dolly is hurt for her husband's adultery. Dolly hurt है, मैंने बताया कि क्यों हर्ट है। Stiva tries to stop her by pleading but that makes Dolly more angry. Stiva जो है वो डॉली को रोकना चाहता है क्योंकि डॉली चली गई तो बच्चे भी चले जाएंगे और बच्चों को वो बहुत प्यार करते हैं, ठीक है। एक तो वो रीज़न था, दूसरा रीज़न था लोग क्या कहेंगे कि उनकी वाइफ और बच्चे क्यों निकल गए, क्या कारण था, तो उनको पता चलेगा कि ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का केस है तो लोग इनको डिफेम कर देंगे, ठीक है, बदनाम कर देंगे, जिसकी वजह से वो सोचते हैं कि चलो मैं रिक्वेस्ट ही कर लेता हूँ, रुक जाए, लेकिन वैसा नहीं हो पाता। स्टीवा रोता भी है लेकिन ये रोना दिखावटी होता है, ठीक है, ये रोना जो है वो दिखावटी होता है क्योंकि वो दिल से नहीं रो रहा होता, वो चाहता है कि डॉली रुक जाए, ये इसलिए क्योंकि उसका रेपुटेशन डाउन ना हो, ऐसा नहीं कि वो नहीं चाहता कि उनकी वाइफ छोड़ के जाए। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि डॉली और स्टीवा का जो स्टोरी है, इसे जो राइटर है वो दिखाना चाहते हैं कि नॉवल का थीम क्या है। ओके, अभी तक हम लोग मेन स्टोरी के हीरो हीरोइन पे नहीं आए हैं, तो सब हीरोइंस जो हैं या फिर सब कैरेक्टर्स जो हैं उनसे हम लोगों को पता चलता है कि डॉली और स्टीवा का जो रिलेशनशिप है उसी पे, उसी से रिलेटेड मेन कैरेक्टर का भी स्टोरी है और वही है थीम स्टोरी का, जैसे कि adultery, extra marital affair specially. Dolly and Stiva, then Levin and Kitty contrast Anna Karenina. यहाँ पे देखिए जो डॉली एंड स्टीवा का रिलेशनशिप है हस्बैंड एंड वाइफ, और Levin and Kitty, Levin and Kitty, ये लेविन एक लड़के का नाम है और किट्टी लड़की का, ठीक है। किट्टी जो है वो डॉली की बहन है, ओके, डॉली की बहन है यानी कि स्टीवा की साली है, ओके, स्टीवा की साली है किट्टी। और लेनिन, सॉरी लेविन और स्टीवा ये दोनों फ्रेंड्स हैं, बचपन से ही ये फ्रेंड्स हैं। ओके, लेविन एंड स्टीवा, इनको जैसे लंगोटिया यार बोलते हैं ना, वैसे ही हैं। और हर बार जब भी वो इधर आता है मॉस्को, वो विज़िट करता है स्टीवा के घर में। और इसका ये लेविन जो है उसका विज़िट करने का ये एक रीज़न भी था कि किट्टी जो है वो कभी-कभी अपने सिस्टर के पास होती थी और वो बहुत ही दिखने में सुंदर थी, ओके। और लेविन किट्टी के साथ प्यार करता था, लेकिन वो बता नहीं पाता था कि वो उससे प्यार करता है और शादी करना चाहता है। तो यहाँ पे मेन चीज़ हम लोग को क्या नोटिस करना है, लेविन और किट्टी दोनों एक पेयर हैं और डॉली एंड स्टीवा वो भी शादीशुदा जोड़ा है और Anna Karenina अपने पति के साथ में खुश है, वो तीसरा पार्टी है और पेयर है, ठीक है। तो तीनों में हम लोग कॉन्ट्रास्ट देखते हैं, ये अनहैप्पी है, ठीक है, ये हैप्पी है, पहले प्रॉब्लम होता है लेकिन बाद में सब कुछ अच्छा हो जाता है लेविन एंड किट्टी के रिलेशनशिप में। और यहाँ पे पहले अच्छा होता है, बाद में बुरा होता है। और Anna Karenina, यही दोनों को मिक्स करके हम लोग पाते हैं Anna Karenina के मैरिटल लाइफ में, ठीक है। पहले अच्छा होता है, फिर बुरा होता है, फिर अच्छा होता है, फिर बुरा होता है, ऐसे करके Anna Karenina का शादीशुदा लाइफ चलता है। तो आगे क्या होता है हम लोग देखेंगे। फिलहाल ये समझना है कि जो मेन कैरेक्टर है उनका मैरिटल जो लाइफ था वो उतना सही नहीं था। Levin is a thoughtful and intense man. Levin जो है, जो कि स्टीवा का फ्रेंड है बचपन का, वो एक थॉटफुल और इंटेंस मैन है। वो जैसो जैसे स्टीवा है कि कहीं पे भी गए, किसी के साथ भी रिलेशनशिप बना लिए और रेपुटेशन बनाने के लिए फेक आंसू भी गिरा लिए, ऐसा नहीं है। वो बहुत ही जेन्युइन इंसान है, वो थॉटफुल है, वो सभी के बारे में सोचता है कि कौन किस चीज़ को कैसे हैंडल करना है, मम्मी को कैसे रखना है, पापा को कैसे रखना है, और अपने जो आसपास के फ्रेंड्स सर्कल है उनको कैसे रखना है। इसकी वजह से हम लोग पाते हैं कि लेविन जब भी मॉस्को आता है वो विज़िट करता है स्टीवा को। ऐसे स्टीवा को उतना पसंद नहीं करता वो, स्पेशली उसके व्यूज़ के लिए, ठीक है। लेकिन एक बचपन का दोस्त है इसलिए वो उसके घर आता जाता है और मेन कैरेक्टर था उसके पास आने का Kitty. Okay, Levin resembles the writer Leo Tolstoy himself. Levin का जो कैरेक्टर है वो खुद के कैरेक्टर पे उन्होंने लिखा है Leo Tolstoy ने। वो अपने आप को समझते हैं लेविन है और जो दुख सुख उन्होंने झेला वही दुख सुख Leo Tolstoy ने भी झेला था। His interest lies in farming raising livestock etcetera. वो एक जेन्युइन फार्मर बनना चाहते हैं और उनका इंक्लाइनेशन है फार्मिंग करना, खेती बाड़ी करना, उसके बाद एनिमल्स को रियर करना और उनसे जो भी हार्वेस्टमेंट होता है उससे जीविका चलाना। इसकी वजह से वो उसमें इंगेज हुए रहते हैं। लेकिन स्टीवा का थॉट डिफरेंट है। वो चाहते हैं कि डेवलपमेंट्स हों और डेवलपमेंट्स होने के बाद में सक्सेसफुल हो। लेकिन सक्सेस का डेफिनेशन लेविन के लिए डिफरेंट है। वो चाहते हैं कि अपने एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी, जो अपने मम्मी पापा या फिर उनसे आगे वाले parent, grand parents, grand grand parents का जो प्रॉपर्टी है उसको देख रेख करके रहा जाए, ठीक है। और लेविन ये बोलते हैं कि जो भी सिटी का लाइफ है वो फेक है, वो झूठा है। लोग साथ, लोग सूटेड बूटेड तो होते हैं लेकिन प्रॉब्लम्स इतने सारे होते हैं कि वो इंसान वहाँ पे जी भी नहीं पाता। और ये सही भी है, शहर का लाइफस्टाइल मेंटेन करने में ही इंसान का हालत ख़राब होता है और इकोनॉमिकली कभी भी साउंड नहीं हो पाता, वो इकोनॉमिकली स्ट्रांग नहीं हो पाता। वो अपना जो पैसा है वो दिखावे में ही वेस्ट करना कर देता है और करना पड़ता है सबको देख के। लेकिन लेविन का ऐसा नहीं है। वो लेविन चाहता है कि नहीं, मैं अपने घर में रहूँगा, जो भी पैसा आए उससे कमाऊँगा, खाऊँगा और मुझे शहर नहीं जाना, मुझे शहरी बाबू नहीं बनना, ठीक है। यहाँ पे देखिए वो कंसिडर्स अर्बन लाइफ, अर्बन मतलब city life, modern life, frivolous मतलब लाइटली और सुपरफिशियल, सुपरफिशियल मतलब किसी को आर्टिफिशियल you can say, ठीक है, जो कि ओरिजिनली नहीं है। तो वो सोचते, बोलते हैं कि सिटी का जो लाइफ है वो ओरिजिनल नहीं है और इसको सीरियसली नहीं ले सकते हम लोग। सिटी में हम लोग ज़्यादा दिन रुक भी नहीं पाते और रियल लाइफ रूरल एरिया में ही बिताया जा सकता है, ऐसा कहना है लेविन का। चलिए आगे बढ़ते हैं। Stiva has no regrets for extra marital affairs. ये मैंने आपको बताया कि वो सोचते हैं कि मैंने परिवार के लिए पैसा दे दिया, नौकर चाकर दे दिए, एक अच्छा खासा फैमिली का मेंबर उनको बता बना दिया, अब वो जो भी चाहे वो कर सकते हैं, जिसकी वजह से वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में इन्वॉल्व हो जाते हैं। यहाँ पे देखिए स्टीवा और लेविन दोनों का माइंडसेट डिफरेंट है। एक चाहता है शहर को डेवलप करना, इसलिए वो प्रेसिडेंट है, ठीक है, प्रेसिडेंट है कहाँ का, a government board in Moscow, ठीक है, a government board in Moscow. तो वो मॉडर्नाइजेशन के लिए काम करता था, ठीक है। तो वहाँ का प्रेसिडेंट था स्टीवा और वो मॉडर्निटी को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते थे, जबकि लेनिन फार्मर्स के लाइफ को यानी कि अग्रेरियन लाइफ को प्रमोट करते थे। तो दोनों दोस्त हैं, लेकिन ये फील्ड्स में वो दोनों ही अपना अपना माइंडसेट से चलते हैं। फिर भी बॉन्डिंग स्ट्रांग है, वो दुश्मन नहीं बने, पॉलिटिकल पार्टीज़ की वजह वजह से दुश्मन नहीं बने, अपने व्यूज़ डिफरेंट होने की वजह से वो दुश्मन नहीं बने। यूजुअली हम लोग के लाइफ में क्या होता है, अगर किसी ने एक सेंटेंस भी बोल दिया किसी की अपोजिशन, किसी के फेवर करने वाले पार्टी को, तो एक घमासान युद्ध हो जाता है घर में भी और आसपास पड़ोस में भी। उसको अवॉइड करना है, ठीक है। यहाँ से सीखना है, स्टीवा और लेनिन दोनों के माइंडसेट डिफरेंट थे, लेकिन फिर भी जो रिलेशनशिप बचपन से उनका था उसको बढ़ाने के लिए उन्होंने दोनों का व्यू पॉइंट को एक्सेप्ट किया है, ठीक है। तो वही हम लोग को सीखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। While meeting his friend, he had been, sorry, he had seen Kitty Scherbatsky, Dolly's sister. अब जब भी वो फ्रेंड का घर में विजिट करने जाते थे तो किट्टी उनको दिखती थी, जिसकी वजह से वो उस पर फिदा हो गए। अब लेविन को क्या हो गया, लेविन को हो गया ट्रू लव। किससे? किट्टी से, ठीक है, किससे? किट्टी से। अब लेविन चाहता है कि वो प्रपोज करे किट्टी को शादी के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो डायलॉग है प्यार अंधा होता है, वो ट्रू होते हुए, वो सही प्रमाणित होते हुए, क्योंकि लेविन को लगता है, Levin feels that Kitty is the best person in the world. वो सोचता है कि किटी जो है वो लाइफ का, वो दुनिया की बेस्ट लड़की है और उसी से उसको शादी करनी है, किसी और से नहीं। तो वो सोचने लगता है कि ये किटी जो है वो उसके लिए बेस्ट पार्टनर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Levin was staying with his half brother. वो अपने हाफ ब्रदर के साथ मॉस्को में रहता था उस वक्त जब वो विज़िट करने के लिए आया था स्टीवा को। और उसके ब्रदर का नाम है कोजनिशिव सर्जे इवानिच कोजनिसेव, ठीक है। तो ये कोजनिसेव उनके फैमिली का नाम है और अपना नाम ऐड करते हैं उसके लास्ट में, ऐसा मैंने बताया था आपको, तो इसलिए ये नाम जो है वो लंबा है, ठीक है। आपको याद करना है। मेन इसका नाम हम लोग यूज़ करेंगे इवानिच। इवानिच कौन है? लेविन का हाफ ब्रदर ओके, जो कि एक थिंकर है और राइटर है, जो कि एक दार्शनिक है, जो डिफरेंट चीज़ों को सोचते हैं कि ये हुआ तो क्यों हुआ, ये नहीं होता तो क्या होता, अगर इसको ऐसे किया जाए तो कैसे होता, अगर ये चीज़ नहीं करते हम लोग तो लोगों पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता। ठीक है, ये एक पॉलिटिकल भी थिंकर भी है और राइटर तो है ही, राइटर तो है जिसकी वजह से उनके पास बहुत नॉलेज है। और वो चाहते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉब्लम्स जो रशियन पॉलिटिक्स में हैं वो सब क्लियर हो, उन वो कैपेसिटी रखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व करने का, इसलिए वो सोचते हैं कि उनका व्यूज़ जो है वो इम्प्लीमेंट करना चाहिए। लेकिन तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो भी रशिया में पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स थे, इंटेलेक्चुअल प्रॉब्लम्स, ठीक है, वो सॉल्व करना चाहते थे वो अपने दिमाग लगा के। नेक्स्ट हम लोग पाते हैं जो व्यूज़ हैं उनके ब्रदर इवानिच और लेविन, दोनों एक दूसरे के भाई हैं, ठीक है, तो उनका व्यूज़ जो है वो कॉन्ट्रडिक्टरी है, लेकिन फिर भी भाई है इसलिए मिलने आया तो अच्छे से बातचीत हो रही होती है। He have already left Zemstvo organization, they promote provincial self government in general. अभी यहाँ पे ही मतलब लेविन जो है उसने ये जो पार्टी है वो छोड़ दिया, क्योंकि वो चाहते हैं कि सेल्फ गवर्नमेंट जनरल में जो भी है उसको प्रमोट किया जाए। और ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें एक मिडल मैन होता है, जिसकी वजह से जो भी इफ़ेक्टिव रिजल्ट है वो नहीं आता, तो वो चाहते हैं कि वो खुद ही सेल्फ गवर्नमेंट को प्रमोट करे और इसमें लेविन लगा हुआ भी है। ठीक है, अभी प्रॉब्लम जो नॉवल में है वो डिफरेंट है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं नॉवल के बाकी हिस्सों को। Ivanich informed Levin that their brother Nikolai started living in Moscow. अब यहाँ पे हम लोग को एक नया कैरेक्टर का इंट्रोडक्शन दिया जाता है, निकोलाई। निकोलाई कौन है? दोनों ब्रदर्स के और एक ब्रदर है, इवानिच और लेविन, दोनों का ब्रदर है निकोलाई। ठीक है, और ये मॉस्को में रहते हैं अपने भाई के साथ। फिलहाल पहले ये नहीं रहते थे, अभी रहने लगे हैं क्योंकि ये बहुत ही बीमार है और जब उनके जवानी के दिन थे तब वो बहुत ही पैसा लुटाते थे। ठीक है, पैसा लुटाते थे और अपने भाइयों से लड़ाई भी करते थे। ओके, अपने भाइयों से बहुत लड़ाई करते थे, कभी पैसों के लिए, कभी किसी और चीज़ के लिए, लेकिन वो बाद में रियलाइज़ करते हैं कि वो जो भी किए वो गलत किए, ठीक है। इसलिए वो क्या करते हैं, he shows, okay, there is spelling mistake, shows an I O U to Levin. I O U क्या है? इनफॉर्मल प्रोमिसरी नोट, जिसको वसीयत कहते हैं। वसीयत तो प्रॉपर वकील के साथ हम लोग बनाते हैं, लेकिन आई ओ यू एक रफ जो नॉर्मल पेपर में होता है, नॉर्मल पेपर में लिखा हुआ रहता है कि ये मेरा विल है, ये मेरा इच्छा है। ये किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो सकता है, जैसे प्रॉपर्टी या फिर किसी से कुछ बोलना हो या फिर कुछ भी लिखना हो जो कि इनफॉर्मल है। अगर फॉर्मल होता तो वो कोर्ट के पेपर्स में होते। यहाँ पे इनफॉर्मल के बीच में गैप हो गया है, प्लीज़ उसको अवॉइड कीजिए। इनफॉर्मल प्रोमिसरी नोट है, ये दोनों टुगेदर है, ठीक है। ओके, अभी आगे बढ़ते हैं। अब ये आई ओ यू नाम कैसे आया, सॉरी एक्रोनिम कैसे आया आई ओ यू, मैं बताती हूँ। इसका मतलब है आई ओ यू, ठीक है, आई ओ यू, यहाँ से आई ओ यू लिखा जाता है, लेकिन इसका मतलब है promissory note. Okay, Nikolai wants to be left in peace. वो सोचता है निकोलाई कि जो भी गलतियाँ था वो तो कर लिया, पैसे भी खर्च हो गए हैं और बीमारी भी जितना लगना था लग गया, अब मैं अपने ब्रदर्स को डिस्टर्ब नहीं करूँगा। इसलिए वो सोचते हैं कि चलो मुझे छोड़ दो, मुझे अकेले छोड़ दो। Okay, Nikolai wants to be left alone. और यही लिखा था उन्होंने ये प्रोमिसरी नोट में कि उन्होंने जितना भी वेस्ट करना था कर लिया, लेकिन अब वो चाहते हैं कि वो उनको जैसे भी हो वो अलग छोड़ दिया जाए। Okay, he was a wasteful person who quarrelled with his brother. Wasteful मतलब जो लग्जरियस लाइफ जीना चाहता है बिना मेहनत किए हुए। ओके, तो दुनिया भर का वो चीज़ें खाता है और उसका हेल्थ भी अच्छा नहीं है, धीरे धीरे करके बहुत रोग ले लिया और फिर मरने के कगार पे आ गया है अभी। Alright, Levin wants to visit Nikolai once, but he wants to complete the task of proposal making at first. देखिए लेविन जो है वो यहाँ पे मॉस्को में आया है एक स्पेशल काम से, और वो काम है निकोलाई के, सॉरी नॉट निकोलाई, उसको प्रपोज करना है स्टीवा के साली को जिसका नाम है किट्टी। किट्टी को प्रपोज करना है कि वो लेविन से शादी करना चाहती है कि नहीं। ओके, तो इसके लिए वो बहुत ही उत्सुक है और चाहता है कि अपने भाई से बाद में मिले और पहले प्रपोजल या फिर प्रपोज करके आ जाए वापस, तब वो जाएगा निकोलाई से मिलने। और लेविन बहुत ही डिसअपॉइंटेड होता है क्योंकि उसका जो शादी का प्रस्ताव है वो निक्की सॉरी किटी ठुकरा देती है कोल्ड हार्टेडली, ठीक है। उसको कोई रिमोर्स नहीं है कि वो नहीं है आ, उसके साथ, ओके। वो चाहती है कि वो किसी और के साथ रहे, लेविन के साथ नहीं। ये इसका रीज़न ये भी था कि वो गांव का था, ठीक है। आप जैसे मूवीज़ में दिखाते हैं ना कि स्मार्ट लोग शहर से आते हैं और गांव के लोग बुद्धू जैसे होते हैं, तो ये उसका एक गलत फहमी था किट्टी का। लेकिन फिर भी ये तो सोचते ही हैं कि जो गांव से आए हैं वो थोड़ा सा कम होते हैं शहर में, लेकिन शहर का पढ़ाई कितना यूज़फुल होता है ये हम लोग इन डेप्थ में जाके नहीं सोचे हैं फ़िलहाल। हम लोग को खाना चाहिए जो फार्मर्स उगाते हैं, हम लोगों को पीस चाहिए, हम लोग कंट्री साइड में जाके फार्म हाउस बनाते हैं, और प्रॉपर्टी लेना है तो अपने पूर्वजों की ज़मीन पे लेते हैं आसपास। ये इसलिए क्योंकि हम लोग सोचते हैं कि जब ज़रूरत हो वो शांति से रह रहा जा सके उस जगह पे। तो जब शांति गांव में है तो हम लोग शहर में क्या कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये माइंडसेट बन चुका है कि शहर में कमाना है और वहीं का स्टाइल अडॉप्ट करके रहना है। तो किटी भी चाहती है कि उसके लाइफ में डैशिंग स्मार्ट लड़का आए जो कि उसके सभी प्रॉब्लम सॉल्व करे, लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि किट्टी ना वैसा कोई और मिलता है। फाइनली वो लेविन के साथ ही शादी करना पड़ता है उसको, ठीक है। तो आगे हम लोग आगे के एपिसोड में हम लोग देखेंगे कि लेविन का प्रपोजल जो है वो किट्टी एक्सेप्ट करती है या फिर डिनाई करती है। अगर डिनाई करती है तो क्यों करती है, ठीक है। तो आज के लिए इतना हम लोग रखते हैं और आप लोग बताइए कि आप लोगों को कहाँ पे प्रॉब्लम हुआ और कौन सी चीज़ को मुझे अच्छे से बताना पड़ेगा। इससे ही मैं अपने वीडियो एंड करती हूँ। अगर आपको थोड़ी सी भी सीख मिली हो इससे तो प्लीज़ इसको फॉरवर्ड कीजिए, इसको सेव कीजिए और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you everyone. आपको मैं एक क्वेश्चन छोड़ के जा रही हूँ, क्वेश्चन का आंसर दीजिए। डॉली कौन है? डॉली कौन है? Who is Dolly? ठीक है, प्लीज़ आंसर दीजिए और आपका आंसर करेक्ट है या नहीं है वो मैं बताऊंगी जब आपका कमेंट आएगा। Thank you everyone. चलिए, all the best for your examination and your preparation for those examinations as well. Thank you.